एक एक किसी ने पत्र लिखा, उस पत्र में उन्होंने लिखा कि गुरुदेव, मेरा नाम हेमलता जांगीड़ है, रंगबाड़ी कोटा की रहने वाली हूँ, कहीं बैठी हो तो हाथ हिला सकती है। गुरुदेव, इतने ताने दिए हैं लोगों ने, बांझ तक कहते थे लोग। कई बार तो विचार कर लिया था कि ऐसा शरीर पाने से कौन सा मतलब है, संतान नहीं। दस साल तक डॉक्टरों को दिखाते रहे, आराम नहीं मिला। पंद्रह साल निकल गए, आराम नहीं लगा। सत्रह साल निकल गए, आराम नहीं लगा। अट्ठारह साल निकल गए, कोई संतान का सुख नहीं। तब किसी ने कहा, दो बजे कथा आती है टीवी पर, आस्था चैनल पर, वो सीहोर वाला महाराज शिव पुराण करता है, तू आसन लगाकर सुन। हाथ में चावल लेकर आसन लगाकर कथा का रस तत्व ग्रहण करती, बाबा से विनती करती, गुरुदेव पशुपति व्रत प्रारंभ किया, शिव जी को जल चढ़ाना प्रारंभ करा। इतने सालों से सबने आस छोड़ दी थी अट्ठारह साल में कि संतान नहीं होगी, पर बाबा तो बाबा है ना गुरुदेव। कथा सुनने के केवल ढाई महीने निकले और मेरा गर्भ ठहर गया, और बाबा की कृपा से मेरे यहाँ अट्ठारह साल के बाद संतान की प्राप्ति हुई। बच्चे का फोटो लगाया है, आप लोग देख सकते। अट्ठारह साल के बाद जब दुनिया ताना दे, दुनिया अपशब्द कहे, गाली दे, आड़ा टेढ़ा बोले, ये दुनिया का काम है। वो आग लगे बस्ती में, अपन रहो मस्त।